rjd के युवराज और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गुजरात के लोगों को, गुजरातियों को ठग कहा है। यह कितनी निंदनीय बयान है। राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को माफी मांगनी चाहिए। तेजस्वी यादव को बिहार और गुजरात की जनता से ही नहीं, देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ विपक्ष इन दिनों कुंठा से ग्रसित है और उन पर निशाना साधने के लिए जिस तरीके से ये लोग धर्म का सहारा लगा ले रहे हैं, क्षेत्रवाद का सहारा ले रहे हैं, जातिवाद का सहारा ले रहे हैं, यह घोर निंदनीय है। इससे यह भी परिलक्षित होता है कि तेजस्वी यादव अनुभवी तो हैं ही नहीं, इनको ज्ञान की कमी है, शिक्षा की कमी है, यह बात भी स्पष्ट होती है। तेजस्वी यादव अगर लालू प्रसाद यादव जी के बेटे नहीं होते तो राष्ट्रीय जनता दल में उनसे ज्यादा काबिल दलित, पिछड़े, अति पिछड़े समाज में और अन्य लोग भी इतने काबिल हैं कि राष्ट्रीय जनता दल का कमान संभाल सकते हैं। लेकिन आज इस स्थिति में 2005 तक rjd के शासन के बुरे अनुभव के बाद बिहार की जनता एक बार फिर से त्राहिमाम कर रही है। तेजस्वी यादव को अपने बयानबाजी के लिए माफी मांगनी। rjd के युवराज और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गुजरात के लोगों को, गुजरातियों को ठग कहा है। यह कितनी निंदनीय बयान है। राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को माफी मांगनी चाहिए। तेजस्वी यादव को बिहार और गुजरात की जनता से ही नहीं, देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ विपक्ष इन दिनों कुंठा से ग्रसित है और उन पर निशाना साधने के लिए जिस तरीके से ये लोग धर्म का सहारा लगा ले रहे हैं, क्षेत्रवाद का सहारा ले रहे हैं, जातिवाद का सहारा ले रहे हैं, यह घोर निंदनीय है। इससे यह भी परिलक्षित होता है कि तेजस्वी यादव अनुभवी तो हैं ही नहीं, इनको ज्ञान की कमी है, शिक्षा की कमी है, यह बात भी स्पष्ट होती है। तेजस्वी यादव अगर लालू प्रसाद यादव जी के बेटे नहीं होते तो राष्ट्रीय जनता दल में उनसे ज्यादा काबिल दलित, पिछड़े, अति पिछड़े समाज में और अन्य लोग भी इतने काबिल हैं कि राष्ट्रीय जनता दल का कमान संभाल सकते हैं। लेकिन आज इस स्थिति में 2005 तक rjd के शासन के बुरे अनुभव के बाद बिहार की जनता एक बार फिर से त्राहिमाम कर रही है। तेजस्वी यादव को अपने बयानबाजी के लिए माफी मांगनी।